दोस्तों, मैं हूं Aman Kaushik और ये है POIRIER versus McGregor 3 breakdown. बड़ी फाइट, बड़ा ब्रेकडाउन। दोस्तों, बहुत मुश्किल है ऐसी फाइट के लिए करना ब्रेकडाउन, क्योंकि ऑलरेडी दो फाइटर पहली दो बार ऑलरेडी फाइट कर चुके हैं। बहुत कुछ तरीके से जो सारी पॉसिबिलिटीज़ हैं वो उन्होंने यूज़ कर चुके हैं। बहुत मुश्किल है ये जानना, ये गेस करना कि फ़ाइट दोस्तों किस तरीके से जाएगी और किस तरीके से फ़ाइट ये एंड होगी। तो दोस्तों, मैंने जो उनकी ओल्ड फाइट्स हैं POIRIER की एंड ऑब्वियसली CONOR की, उनकी ओल्ड फाइट्स हैं, उनके इंटरव्यूज़ हैं, उनके जो फाइट के जो पैटर्न्स हैं, उनके बेसिस पे हम ये बात जानने की कोशिश करेंगे कि ये फाइट कैसी जाएगी, इस फाइट में क्या होगा। तो दोस्तों, शुरुआत करते हैं। दोस्तों, ऑब्वियसली स्टैट्स सेम हैं जो लास्ट टाइम थे, कुछ खास बदला नहीं है, बट सिर्फ बदली है एक चीज़, एक विन बढ़ गई है POIRIER की और एक लॉस बढ़ गया है CONOR का। Obviously you know almost same height, same weight, लेकिन फाइट डे के दिन obviously POIRIER is the heavier guy, उनका वेट थोड़ा ज़्यादा होता है। uh, कुछ उनके जो आए हैं uh, पुराने इंटरव्यूज़, तो उन्होंने कहा था कि विजिबली वो बड़े थे ऑब्वियसली फ्रॉम CONOR, लेकिन जो उनका वेट होता है जो वो कैरी करते हैं आउट ऑफ कैंप, वो बहुत ज़्यादा होता है। ही वाज टेलिंग कि एक कैंप में उससे पहले उनका वेट था 190 पाउंड्स, जो कि बहुत ज़्यादा वेट है फॉर ए फाइटर जो कि फाइट करता था इन one forty five pound division में। बट येस, स्लाइट वेट होगी एडवांटेज विद POIRIER, बट इतनी ज़्यादा नहीं कि बहुत बड़ा फ़र्क पड़े। Let's talk about Dustin POIRIER दोस्तों। POIRIER definitely he is the guy जो कि आ रहे हैं एक विन के बाद, ही इज़ कॉन्फिडेंट एंड उनके पास है ज़्यादा चीज़ें, उनके पास है ज़्यादा स्ट्राइकिंग ऑप्शंस। मैं हमेशा सोचता हूँ कि POIRIER जिस तरीके से फाइट करते हैं, you know it's very hard to guess कि किस तरीके से वो उनकी नेक्स्ट स्ट्राइक आएगी। वो upper body, you know body shot, leg kicks, सब कुछ वो यूज़ करते हैं, मिक्स करते हैं। अब जो उनकी फ़ाइट हुई है against CONOR, against you know Max Holloway, against Gaethje, तो उसमें एक पैटर्न है। उसमें ये नहीं है कि सारी जो उनकी जो स्ट्राइक्स हैं वो आ रही हैं सिर्फ हेड पे जा रही हैं। किसी एक फाइट में वो कर रहे हैं focus on leg kicks, just like last CONOR fight, और किसी फाइट में वो फोकस कर रहे हैं वो बॉडी शॉट पे, लाइक मैक्स हॉलोवे फाइट। सो उनके पास सब कुछ चीज़ें ऑलरेडी ऑलरेडी हैं। वो चाहे तो हर फाइट, हर यू नो फाइट में एक अलग तरीके से वो यू नो अपने जो उनका जो स्टाइल है उसको उसको साथ वो खेल सकते हैं, बिकॉज ही है इज़ सो वर्सेटाइल। वॉल्यूम जो है, जो एक और चीज़ जो मैं बार बार उनके बारे में सोच रहा था कि जिस तरीके से उनकी फाइट एंड हुई थी with Eddie Alvarez, Eddie Alvarez definitely उस टाइम पे वो एडी वाज गुड, एडी बहुत उस टाइम पे अच्छे थे, लेकिन जिस तरीके से उन्होंने फाइट एंड की, लगातार वो 25-30 पंचेस थ्रो किए, बिल्कुल उनको मजबूर कर दिया कि देयर इज़ नो पॉइंट कि मैं फ़ाइट करूं। और जब लगातार एक फ़ाइटर बिना थके आपको 25-30 पंचेस फेंक सकता है, दे आर नॉट पंचेस जिससे आप क्योर हो जाएं, बट वो डैमेज क्या करते हैं। और लो स्ट्रेंथ लेकिन हाई वॉल्यूम के साथ जो पंचेस फेंकते हैं वो बहुत मुश्किल होता है कई, कई बार, खासकर जब आप या तो बिल्कुल पास हैं केज के या आप थोड़े से थक चुके हैं। एंड ये शायद जो बार बार पॉइंट मैं सोच रहा हूँ कि वॉल्यूम एक बहुत बड़ा फैक्टर हो सकता है इस फाइट के अंदर, जहाँ पे डस्टिन POIRIER 5, 6, 10, 12, 20 कितने पंचेस वो एक साथ फेंक सकते हैं फाइट एंड करने के लिए। चिन डेफिनेटली आई फील कि एक पॉइंट जो कि मैंने आपको पहले बात, बात की थी कि जो, जो पावर शॉट है Conor का, वो लैंड हुआ था उनके ऊपर लास्ट फाइट में, देयर इज़ नो डाउट। एक दो एटलीस्ट एक तो बहुत आराम से लैंड हुआ था, मे बी इवन इन दो पंचेस, और उसको वो डेफिनेटली सह गए। हालांकि वो कह रहे थे, एक उनका आया था इंटरव्यू कि उनको लगा था कि येस पावर है उस पंच में, और अगर शायद वो सेम पंच अगर फिर से पड़ता या दो बार और पड़ता तो शायद वो फाइट है वो ख़त्म हो जाती उनके लिए, because Conor has power. I am not sure कि वो ऐसा जानबूझ के ऐसा कह रहे थे कि यू नो कि Conor ट्राई करे वो पंचेस फेंकने का, but I think Dustin can take, Dustin can take punches, Dustin वो पंचेस है वो खा सकते हैं आराम से बिना किए हुए। और आई एम नॉट श्योर कि वो उस मोमेंट में वो ऐसा, वो ऐसा हुआ कि जो एंगल थोड़ा वियर्ड था या क्या था, बट येस उनको Conor ने उनको क्लीन हिट किया एंड वो नीचे नहीं गिरे। ये बहुत बड़ी बात है, बिकॉज नॉर्मली जब Conor किसी को हिट करते हैं तो फाइटर्स गो डाउन, वो बिल्कुल नीचे गिर जाते हैं, चाहे वो एडी अल्वारेज हो, चाहे वो हो नेट डियाज हो, चाहे होजे आल्डो हो, कोई भी हो। Cardio definitely like I said you know उन वो आराम से लंबी फाइट खेल सकते हैं, देयर इज़ नो डाउट। जो उनकी फाइट हुई है against Eddie Alvarez, against Gaethje, against even not even Eddie Alvarez, against Dan Hooker, the the best fight, one of his best fight so far. किस तरीके से वो करते हैं मैनेज मैनेज अपनी एनर्जीज और एक लंबी फाइट खेल सकते हैं, देयर इज़ नो डाउट कि he has good cardio. Only thing जो कि है, जो शायद माइनस है, वो है कि जो उनके स्टार्ट है वो थोड़ा स्लो करते हैं। और शायद लास्ट टाइम मैंने ये बात आपको कही थी कि फर्स्ट राउंड में Conor is like a sniper, right? और वहाँ पे अगर वो स्लो स्टार्ट करते हैं तो येस समटाइम्स शायद ये इशू हो सकता है कि वो थोड़े स्लो हैं, Conor थोड़े फास्ट हैं, और वो जो फर्स्ट राउंड है, as you know Conor is Conor is the killer in the first round.
लेट्स टॉक अबाउट दोस्तों Conor, डिस्टेंस मैनेजमेंट, और ये चीज़ है जो कि उन्होंने लास्ट टाइम उन्होंने नहीं की थी। uh, मेरा ऐसा मानना है कि अगर Conor जब अपने बिल्कुल पीक पर हैं फिजिकली मेंटली, तो आराम से ही कैन मेंटेन डिस्टेंस। उन्हें कोई, कोई उनके पास कोई मजबूरी नहीं कि वो इतना पास जाएं फाइटर के, इतना पास जाएं, अ, अपने जो कि उनका है, अ, अपोनेंट, और उसके साथ एंगेज करें। वो दूर से भी वैसा कर सकते हैं, you know. Eddie Alvarez fight, और हम उसके बारे में बात करेंगे आ-, आगे भी, एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है उस फाइट का। जिस तरीके से वो फाइट कर रहे थे अगेंस्ट, अ, एडी अल्वारेज, वो एक तरीके से जो उनका जो <laughs> आई मीन मेरे हिसाब से एडी अल्वारेज फाइट उनकी अब तक की बेस्ट फाइट है। Conor का इससे अच्छा परफॉर्मेंस मैंने अब तक कभी नहीं देखा, चाहे वो नेट डियाज फाइट हो, चाहे वो नॉट नेट डियाज फाइट, चाहे वो होजे ऑल्डो फाइट हो, चाहे वो, चाहे वो डोनाल्ड सरोनी फाइट हो। आई थिंक ये फाइट जो थी, अ, इसमें दिखाया कैसे कि एक world class champion Eddie Alvarez उस टाइम पे ऑब्वियसली चैम्प थे, उनसे कैसे डील करना है, मैनेजमेंट करना है, जो उनका डिस्टेंस है, दूर रहना है, ज़्यादा पास नहीं जाना, और वो जो विंडो है इन आउट इन आउट, उसमें वो यू नो फाइट कर रहे थे। और आई थिंक जो उनकी लास्ट फाइट हुई थी अगेंस्ट डस्टिन POIRIER, वहाँ पे वो ये चीज़ उन्होंने वो नहीं कर पाए, या मे बी वो इतनी जल्दी में थे कि hey let me take revenge, let me strike back. यहाँ पे देखिए जो पंचेस है, वो एडी अल्वारेज ने कितनी बार पंचेस स्ट्राइक किया, और पंचेस के यहाँ से बिल्कुल लाइक मैट्रिक्स स्टाइल वो पंचेस वहाँ से निकल रहे थे, बिकॉज Conor बहुत अच्छे तरीके से डिस्टेंस को मैनेज कर सकते हैं। और इसीलिए शायद मुझे, मुझे ये बात लगती है कि इस फाइट में वो ऐसा करेंगे। ऑब्वियसली के ओ पावर Conor के पास है, no knockout power, and, uh, I feel कि अगर एक पंच नहीं तो दो पंच तीन पंच के बाद बहुत मुश्किल होगा उनके सेम पावर के पंचेस को सहन करना। I, I believe so. Accuracy of his striking, ये एक और पॉइंट है जो कि लास्ट टाइम शायद मुझे लगा कि ये एक चीज़ मिसिंग थी। लास्ट टाइम पे आई थिंक वो थोड़े से लेस एक्यूरेट थे, वो हवा में पंचेस वो फेंक रहे थे और वो एक बड़ा इशू था। लेट राउंड कार्डियो हम सब जानते हैं, ये, ये कोई, कोई छुपी हुई बात नहीं है कि Conor is very lethal, Conor बहुत डेंजरस है फर्स्ट टू राउंड्स में, एंड उसके बाद, राउंड थ्री राउंड फोर में जो उनका कार्डियो है वो उनका साथ नहीं देता। और ऐसा इसलिए, और हमने दोस्तों इस बारे में पहले कई बार बात की है कि जो Conor के जो मसल्स हैं, जो उनके जो बॉडी टाइप है, वो बना है शॉर्ट स्प्रिंट के लिए, यानी कि वो कम टाइम में ज़्यादा पावर है, उनकी बॉडी, उनके पंचेस ज़्यादा पावर लगा सकती है। बट क्योंकि वो एक गिफ्ट है और अगर आपकी जो मसल्स है वो ज़्यादा पावर एक साथ, अ, डाल सकती है तो जल्दी वो मसल्स है वो थक जाती हैं, और ये यहाँ पे इशू है। And it's genetic, you can't do much. Obviously आप करते हैं ट्रेनिंग, बट अगर आपने ज़्यादा कर दिया एग्जर्ट अपने आप को तो वो डेफिनेटली थक जाते हैं और इसमें वो कुछ खास ज़्यादा कर नहीं सकते। वो एक ख़राब कार्डियो नहीं है, From point of view of अगर देखें कंपेयर टू ऑब्वियसली पोरिये, वो हल्का सा यू नो कमज़ोर पड़ेगा अगर ये फाइट लंबी जाती है तो। एंड जो लास्ट पॉइंट है जो कि है नेगेटिव, आई थिंक वो है कि बहुत आसानी से हम, हमें ये पता है कि कॉनर क्या, क्या कर सकते हैं और क्या करेंगे। इट्स नॉट लाइक कि कॉनर जाके बोलेंगे let me do wrestling, let's wrestle, let's wrestle. तो कॉनर ऐसा नहीं करते, राइट? कॉनर कभी सरप्राइज नहीं करते किसी, Conor is very smart, right? But last जो फाइट हुई थी पोरिये ने किया था attempt take down. I can't imagine कि कॉनर ऐसा कर सकते हैं कि कॉनर के फर्स्ट राउंड में अरे Dustin Poirier take down, I mean नहीं, आई डोंट थिंक सो ऐसा हो सकता है कि कॉनर कुछ ऐसा करें जो उन्होंने पहले कभी कभी किया ही नहीं हो। कॉनर करते हैं जो हमेशा करते हैं, same management of his distance, you know, punches in and out. और यही यहाँ पे एक बात है शायद कि, अ, उनको, उनको बहुत तरीके से पहचान लिया है पोरिये ने कि क्या वो करते हैं फाइट के अंदर। Now what can we expect from Poirier? क्या हम कर सकते हैं कि पोरिये क्या करेंगे इस फाइट में? सो आई थिंक कि जो फर्स्ट दो राउंड हैं, आई थिंक पोरिये उनको पास करने की कोशिश करेंगे। मुझे ऐसा लगता है बार बार इस फाइट के, इस फाइट के बारे में जो मैं सोचता हूँ कि जो क्लिंच है, यानी कि जब आप फाइटर के साथ आप बिल्कुल उसके हक कर रहे हैं, उसको गले मिल रहे हैं, तो उस टाइम पे स्ट्रेट पंच पॉसिबल नहीं है। और आई थिंक ये जो है क्लिंच का वो बहुत यूज़ कर सकते हैं इस फाइट के अंदर to pass first round second round, क्योंकि टाइम वहाँ पे सिर्फ वेस्ट करना है राउंड वन राउंड टू में। अगर उनको वो केज के बिल्कुल सट के रोक लिया, बस उनको एंगेज कर लिया इन क्लिंच, तो उस टाइम पे जो, जो, जो राउंड वन राउंड टू है जहाँ पे बहुत होते हैं खतरनाक कॉर्नर, वो टाइम में वो स्पेंड हो जाएगा। और even take downs I feel कि इस फाइट में भी आई थिंक इट्स पॉसिबल कि इस फाइट में भी, अ, पोरिये फाइट की में भी मतलब राउंड टू राउंड थ्री में करेंगे वो attempt take, take down, but possible है कि इस बार भी फाइट ग्राउंड पे जाएं और उसको करेंगे initiate Poirier. Keeping Conor busy, और आई थिंक कि ये बात, अ, एक, एक ऐसी चीज़ है जो कि बहुत कम लोगों ने ट्राई की है। कॉनर को बिजी रखना एक अपने आप में बहुत बड़ी बात है, और क्योंकि कॉनर का जो कार्डियो है वो लंबा नहीं चलता, तो अगर वो उनको बिजी कर पाए राउंड टू में, राउंड थ्री में, तो कॉनर जल्दी थक जाएंगे। कॉनर वॉल्यूम को ज़्यादा शायद लंबे टाइम तक बर्दाश्त नहीं कर सकते, आई फील सो। आ, ये कोई कोई बड़ी बात नहीं है because Conor in and out खेलते हैं, उनको लगातार उनको बिजी रखना, जस्ट लाइक नेट डियाज, उनको जल्दी उनका कार्डियो टैंक है वो ख़त्म कर देगा। And I think this is a very good point. What to expect from Conor? तो कॉनर क्या कर सकते हैं इस फाइट में? तो मे बी इस फाइट में वो थोड़ा दूर रहेंगे उनसे, पोरिये से। लास्ट टाइम वो बहुत उनके पास आ गए थे, आई डोंट नो वाई, क्या क्या लगा था कि वो बहुत उनके पास आ रहे थे और जो उनके पंचेस है वो बहुत हवा में वो फेंक रहे थे।
आई थिंक जब कॉनर खेलते हैं, and again I will take example, same example जो है वो पोरिये एडी अल्वारेस फाइट का, वो बहुत कम पंचेस स्ट्राइक पंचेस है वो थ्रो करते हैं और जो थ्रो करते हैं ढंग से वो लैंड होता है। और आई थिंक इस फाइट में अगर उन्हें जीतना है तो उनको फिर से अपना वही स्टाइल जो था against Eddie Alvarez, precise striking, punches हवा में नहीं फेंकने, बिल्कुल प्रिसाइज रहना है। और लास्ट फाइट में वैसा नहीं था, लास्ट फाइट में वो अपनी एनर्जी को मैनेज नहीं कर रहे थे और लगातार वो पंचेस फेंक रहे थे, लगातार एंगेज कर रहे थे। फिर पोरिये जो कि बहुत बहुत ज़्यादा पंचेस फेंकते हैं in in you know comparison to Conor. Leg kicks, पता नहीं क्यों मुझे ऐसा लग रहा है कि शायद इस इस फाइट में conor mcgregor शायद लेग किक स्ट्राइक करेंगे, खासकर जो उनकी फ्रंट होती है leg kick to the chest to the core, जो आई थिंक उनकी बहुत अच्छा उनके पास है एक एक किक, मे बी इस टाइम वो यूज़ करेंगे, बिकॉज कॉनर किक्स को बहुत कम यूज़ करते हैं और जब करते हैं तो यू नो उसका कुछ मतलब होता है। And I think to maintain distance शायद इस बार फिर से वो अपने यूज़ करेंगे लेग किक्स को। एंड ऑब्वियसली जो लास्ट पॉइंट है, हिज स्टांस, लास्ट फाइट में वी ऑल नो कि उनका स्टांस था वो था बॉक्सिंग बेस्ड, तो उनका जो लेग है वो ओपन था फॉर द किक्स। इस बार वो करेंगे use his old style, karate style. I think at least ये चीज़ तो हम मानेंगे कि इस बार कॉनर सेम मिस्टेक नहीं करेंगे। दोस्तों, it's a very very tough fight to predict और obviously on paper I feel कि Conor is favourite to win in first round, there is no doubt. और लेकिन अगर बात करें जो जो ओवरऑल जो फेवरेट फाइटर है, है इस फाइट में, वो डेफिनेटली इस टाइम पे पोरिये हैं, there there is no doubt, right. But I still feel कि राउंड वन राउंड टू अगर कॉनर अपनी कर पाए, nobody can you know defeat Conor. Fight अगर लंबी जाएगी सो आई फील कि फेवर POIRIER, no doubt. Fight लंबी जा रही है तो पोरिये ही होंगे फेवरेट इस फाइट को जीतने के लिए। और फाइट अगर होती है एंड फर्स्ट राउंड में, टू राउंड में, बिकॉज मुझे नहीं लगता कि फाइट ये लंबी जाती है राउंड चार में, राउंड पाँच में, तो कॉनर वो जो वॉल्यूम्स हैं <clears throat> जो फेंकते हैं पोरिये उसको सह पाएंगे। दोस्तों, it's a good fight and I can't wait. Thank you so much. मिलते हैं इस फाइट के बाद।